हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम हमने फोर्थ स्टैंडर्ड के हिंदी सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर वन नई राह उसके बारे में हमने अच्छे से सीखा और समझा था। ठीक है ना स्टूडेंट्स? अब हम समझेंगे चैप्टर नंबर दो है Badhate Kadam उसके बारे में। तो स्टूडेंट्स, जैसे ही छोटे बच्चे अपना कदम धीरे धीरे बढ़ाकर आगे बढ़ते हैं, वैसे ही हम यहाँ पर धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर दो है आपके टेक्स्ट बुक के पेज नंबर फोर पर। तो देखिए वहाँ पर लिखा हुआ है हिंदी वर्णमाला। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो हिंदी वर्णमाला दी गई है वो स्वर और व्यंजन दोनों में दी गई है। तो हमें इसे हिंदी वर्णमाला को इंग्लिश उसके स्पेलिंग के साथ सीखना है। ठीक है, तो हम पहले शुरू करेंगे स्वर, स्वर यानी कि वोवेल्स उसके बारे में। ठीक है, तो पहले है अ। अ के लिए स्पेलिंग होगा ए। तो ऐसे ही हम हिंदी वर्णमाला और इंग्लिश स्पेलिंग सीखते जाएंगे। अ का ए, नेक्स्ट आ, ए और ए, ए ए, छोटी ई, आई, बड़ी ई, ई ई, छोटा उ, यू, बड़ा उ, ओ ओ, री, are you, A, E, I, A I, O, O के लिए है ओ, औ, ए you, on, A N, अह, ए एच ए। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हुआ ये हमारा वोवेल्स यानी कि स्वर। अब हम सीखेंगे व्यंजन के बारे में, व्यंजन यानी कि कॉन्सोनेंट्स। तो यहाँ पर है क, क के लिए स्पेलिंग होगा के ए। उसके बाद है ख, के एच ए, ग, जी ए, घ, जी एच ए, अंग, जी ए एन, च, सी एच ए, छ, सी एच एच ए, झ, जे ए, ज, J H A and Z A, on, Y A N, ट, टी ए, ठ, टी एच ए, ड, डी ए, ढ, डी एच ए, अण, एन ए, ड, डी ए, ढ, डी एच ए। नेक्स्ट है त, टी ए, थ, टी एच ए, ड, डी ए, ढ, डी एच ए, न, एन ए, प, पी ए, फ, पी एच ए, ब, बी ए, भ, बी एच ए, म, एम ए। नेक्स्ट य, वाई ए, र, आर ए, ल, एल ए, व, वी ए, श, एस एच ए, श, एस एच ए, स, एस ए, ह, एच ए, अल, एल ए, क्ष, के एस एच ए, त्र, टी आर ए, ज्ञ, जी एन वाई ए, श्र, एस एच आर ए। तो स्टूडेंट्स, ये है हमारे व्यंजन यानी कि कॉन्सोनेंट्स। अब हम समझेंगे अभ्यास नंबर एक के बारे में। स्टूडेंट्स, आपको ये स्वर और व्यंजन है वो आपको आपकी नोटबुक में अच्छे से सुंदर अक्षरों में लिख लेना है और अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। अब सीखेंगे अभ्यास नंबर एक के बारे में। वहाँ पर लिखा है, हिंदी वर्णमाला में देखकर गुजराती वर्णों से भिन्नता वाले हिंदी वर्ण ढूंढकर लिखिए, जैसे कि ज और ज। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर गुजराती में जो अलग दिखाई देते हैं, गुजराती और हिंदी में अलग दिखाई देते हैं, वैसे वर्ण लिखने हैं। तो हम ऐसे ही वर्ण लिखेंगे लेकिन उसके स्पेलिंग के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है झ, झ, तो उसका स्पेलिंग भी साथ में लिखेंगे जे ए। तो स्टूडेंट्स, जितने भी वर्ण हैं वो आपको ढूंढ कर यहाँ पर अभ्यास नंबर एक में लिखने हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम नेक्स्ट टाइम सीखेंगे अभ्यास नंबर दो से, उसके बाद हम नेक्स्ट टाइम सीखेंगे, ठीक है। Okay, bye.